आप देख रहे हैं BHBC News.
इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता से शनिवार को उड़ान भरने के तुरंत बाद लापता हुए Srivijaya Airlines के विमान एस जे वन एट टू की तलाश अब भी जारी है। विमान में बासठ लोग सवार थे। हादसे के 12 घंटे के बाद अब इंडोनेशिया की जांच एजेंसी ने जकार्ता के पास जावा सागर में शरीर के अंग मिलने की बात कही है। ये वही जगह है जहां उड़ान भरने के बाद विमान क्रैश हुआ था। जकार्ता पुलिस के प्रवक्ता यूसरी यूनिस ने जानकारी देते हुए बताया कि आज सुबह हमें दो बैग मिले हैं, एक बैग यात्री से जुड़ा और दूसरे में बॉडी पार्ट्स हैं। इंडोनेशिया के परिवहन मंत्री बुदी कराया सुमादी ने जानकारी देते हुए बताया कि जांच अधिकारियों ने दुर्घटना स्थल के संभावित स्थान की पहचान करने के बाद बड़े पैमाने पर यात्रियों की तलाश शुरू कर दी है। जांच टीम को जो बैग मिले हैं ये लानचांग द्वीप और लाकी द्वीप के बीच एसएआर टीम को मिले हैं। एयरलाइन की ओर से जारी बयान के मुताबिक विमान ने जकार्ता से Pontianak के लिए उड़ान भरी थी, जो इंडोनेशिया के बोर्नियो द्वीप स्थित पश्चिम कालीमंतन प्रांत की राजधानी है। इस उड़ान की अवधि करीब 90 मिनट थी। विमान में 50 यात्रियों के अलावा चालक दल के 12 सदस्य सवार थे। सभी इंडोनेशिया के नागरिक हैं। परिवहन मंत्री बुरी करिया सुमादी ने बताया कि उत्तरी जकार्ता में द्वीपों की श्रृंखला थाउजेंड द्वीप समूह के लानचांग एवं लाकी द्वीप के बीच विमान की खोज और बचाव अभियान के लिए चार युद्धपोत समेत करीब दर्जन भर पानी के जहाजों को तैनात किया गया है। स्थानीय मीडिया के मुताबिक थाउजेंड द्वीप समूह में मछुआरों ने शनिवार दोपहर धातु के कुछ टुकड़े तैरते देखे, जिनके बारे में माना जा रहा है कि ये विमान के हिस्से हो सकते हैं। राष्ट्रीय खोज एवं बचाव एजेंसी के उप प्रमुख बामबांग सूर्यो अजी ने कहा कि बचाव दल ने मछुआरों से विमान के मलबे जैसे टुकड़े और कुछ कपड़ों को इकट्ठा किया है, जिन्हें राष्ट्रीय परिवहन सुरक्षा समिति को सौंपा गया है ताकि यह पता लगाया जा सके कि क्या ये चीजें लापता विमान से जुड़ी हैं। वहीं बचाव दल एवं तलाशी अभियान में जुड़े एक पोत के कमांडर ने बताया कि मछुआरों को तार एवं धातु के टुकड़े पानी में मिले हैं। गौरतलब है कि विमान उड़ान भरने के चार मिनट बाद महज एक मिनट से भी कम समय में दस हजार फीट की ऊंचाई से नीचे आ गया था। फ्लाइट राडर ने शनिवार की सुबह इसको लेकर एक ट्वीट किया है। खबर में कहा गया है कि यह बोइंग सात सौ सैंतीस पाँच सौ क्लासिक विमान है, जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर पी के सी एल सी है। इस फ्लाइट ने पहली बार मई उन्नीस सौ चौरानबे में उड़ान भरी थी। अब 26 साल के इस विमान के लापता होने की खबरें आ रही है। गौरतलब है कि विमान उड़ान भरने के चार मिनट बाद महज एक मिनट से भी कम समय में दस हजार फीट की ऊंचाई से नीचे आ गया। फ्लाइट रडार ने शनिवार की सुबह इसको लेकर एक ट्वीट किया। खबर में कहा गया है कि एक बोइंग सात सौ सैंतीस पाँच सौ क्लासिक विमान है, जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर पी के सी एल सी है। इस फ्लाइट ने पहली बार मई उन्नीस सौ चौरानबे में उड़ान भरी थी। अब 26 साल के इस विमान के लापता होने की खबरें आ रही है। फ्लाइट रडार ने कहा है कि विमान एस जे एक सौ ने सात बजकर चालीस मिनट सत्ताईस सेकंड यूटीसी टाइम पर एडीएसबी सिग्नल को खो दिया। यह बोइंग 737-500 क्लासिक फ्लाइट इंडोनेशिया के राजधानी जकार्ता से इंडोनेशिया में ही Pontianak शहर जाने के लिए उड़ान भरी थी। जकार्ता में परिवहन मंत्रालय के ऑफिस ने यह खबर कंफर्म की है। इसमें कहा गया है कि लोकल समय के मुताबिक फ्लाइट ने दो बजकर चालीस मिनट पर कांटेक्ट खो दिया। इस विमान ने जकार्ता के सोएकार्नो हत्ता इंटरनेशनल एयरपोर्ट से उड़ान भरी थी। खबर में कहा गया है कि फिलहाल विमान को खोजने का काम जोर शोर से किया जा रहा है और स्थिति जांच के दायरे में है।
रोज की ताज़ा खबरें सुनने के लिए सब्सक्राइब करें BHBC news channel. साथ ही रोज के नोटिफिकेशन जानने के लिए दबाएं बेल आइकन। साथ ही हमें अपनी राय देने के लिए हमारी वीडियो पर कमेंट करके बताएं और वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप देख रहे हैं BHBC News.